उन्होंने जैसे ही मेरे फेस पे कवर करा विद इन और जिसको ट्रेडिंग क्लास ज्वाइन करनी है फ्रंट में जो पिन करा है लिंक उस पर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो। सीट बहुत लिमिटेड है, जल्दी से जाओ। So this is my first podcast and I don't know मैं बैक कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मुझे पता नहीं कहीं ब्लर ना हो जाए। Welcome back welcome back back but this is my first podcast not a vlog हम podcast में बात करने वाले हैं। अपने मैं अपने लाइफ के कुछ ऐसे एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि जब मुझे ये परेशानी शुरू हुई थी तो किस तरीके से मैं इस चीज़ से खुद को मेंटली अपने बिलीफ सिस्टम को किस तरीके से मैंने बनाया, किस तरीके से मेंटली अपने आप को मैंने प्रिपेयर करा, इवन मैंने किस तरीके से अकेले होकर भी इन सब चीज़ों से निकलने की पूरी कोशिश की। We we everyone knows that के we don't know about the future future में क्या होने वाला है। We have to fight this is the rule of life life is tough that's the reality but we have to fight podcast start करते हैं, थोड़ा सा शायद बड़ा हो जाए तो कोई नहीं, आप देखते रहिए। I hope आपको अच्छा लगे। अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करना लाइक करना। इन फ्यूचर हम ऐसे और भी podcast लाएंगे। मे बी इन फ्यूचर हमारे podcast पे अच्छा रिस्पॉन्स आया तो हम अपने सब्सक्राइबर्स के साथ में या फिर और गेस्ट के साथ में भी इस चैनल पे कुछ लाया वीक में करें। चलो तो स्टार्ट करते हैं। हर इंसान की लाइफ में एक ऐसा टाइम आता है कि जब वो टूट गया होता है इमोशनली, मेंटली, फिजिकली, हर तरीके से। और मेरे साथ वो टाइम आया था आज से लगभग एक साल पहले, मैं 2022 में आई थिंक। तो उस टाइम वैसे तो मैंने वो वीडियो भी बनाई थी, लेकिन अभी because of some reason that's video is private, तो वो शायद आपको नहीं मिलेगी, शायद मैं स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। उस टाइम मेरे को ब्लड की वॉमिट हुई थी अर्ली मॉर्निंग और मुझे पता चला था मेरा बॉडी में क्रिएटिन लेवल बहुत ज़्यादा हाई है, बीपी बहुत हाई है, तो मुझे हॉस्पिटलाइज होना पड़ा था उस टाइम पे। एंड हुआ क्या था कि फिर उस टाइम पे मुझे पता चला कि किडनी में प्रॉब्लम चल गई है ज़्यादा, तो अब मुझे ट्रांसप्लांट की तरफ प्रोसेस करना पड़ेगा। मेरे पास कोई और ऑप्शन नहीं था, ऐसा डॉक्टर ने बोला था।
इस और।
कंडीशन में मैंने सोचा कि नहीं शायद रिकवर हो जाएगा, ठीक है दवाइयों से या कुछ से, बट रिस्पॉन्स नहीं मिला। सबने वही बोला कि last option you have to go for transplant यही है। उस टाइम पे मतलब अपने आप को सबसे पहले तो संभालना बहुत मुश्किल होता है ऐसी कंडीशन में। It's something like कि कोई आपकी हेल्प भी नहीं कर सकता है। लाइक उस टाइम मुझे सपोर्ट की बहुत ज़रूरत थी, बट कोई चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता था, because ये कुछ ऐसी चीज़ है जो हाथ में नहीं है आपके। तो मैं अपने आप को मैं मैंने सोचा कि मैं अपना बिलीफ सिस्टम ऐसा कैसे करूं, ऐसा क्या करूं मैं अपने बिलीफ सिस्टम में जो मुझे इस चीज़ से लड़ने की ताकत दे। आपने सुना होगा कि बहुत सी बार आदमी, एक मैं आपको छोटी सी स्टोरी बताता हूँ। एक एक्सपेरिमेंट हुआ था जिसमें एक आदमी को आंख पे पट्टी बांध के सांप से कटवाया गया था, बाइट कराया गया था, और उससे बोला गया कि तुम्हें सांप से बाइट कराया गया है, और वो आदमी उसको लगा कि शायद सच में सांप से बाइट कराया गया है, और वो आदमी के माइंड ने इस तरीके से काम करा कि उसकी बॉडी ने खुद पॉइजन बनाया और वो मर गया। तो हमारा जो ब्रेन है, हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है, वो कुछ इस तरीके से डेवलप है, बिलीफ सिस्टम हमारा कुछ इस तरीके से डेवलप है कि जैसा हम चाहें वैसी कंडीशनों को बना सकते हैं। तो मैंने भी यही सोचा कि क्यों ना मैं भी अपने बिलीफ सिस्टम को इतना स्ट्रॉन्ग करूं, बट it's not easy. ये इतना आसान नहीं है जितना बोलने में लगता है। आदमी जब डिप्रेस्ड होता है, एंजाइटी होती है, डिप्रेशन में होता है, ब्रोकन होता है, तो उसको समझ नहीं आती चीज़ें कैसे काम करें, उसको कुछ भी समझ नहीं आता है। बचपन से ही मैं एक ऐसा बच्चा रहा था, मतलब एक ऐसा लड़का रहा था जो स्पिरिचुअली चीज़ों में बहुत बिलीव करता था।
I was not like के बहुत ज़्यादा पूजा करना, वर्शिप करना, chanting a mantra, nothing like that. मेरे पास वो बिलीफ सिस्टम था बचपन से, तो मैंने उस बिलीफ सिस्टम को पकड़ा। मैं भगवान को मानता हूँ, मैं पहले से shiv ji को बहुत मानता हूँ, hanumanji को बहुत मानता हूँ। मेरा बिलीफ सिस्टम उनमें बहुत है। मुझे कुछ ऐसी चीज़ चाहिए थी मेरी लाइफ में जिसको पकड़ के मैं आगे चल सकूँ, और मेरे पास कुछ नहीं था स्पिरिचुअली वे पे चलने के अलावा। सो व्हाट आई डिसाइडेड के लेट्स डू इट, क्योंकि वहाँ मुझे शांति मिलती थी और उस टाइम मुझे इसी चीज़ की जब सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। तो मैंने क्या स्टार्ट करा, मैं मेरे घर से चार पाँच किलोमीटर दूर एक मंदिर होता था hanumanji का, है सॉरी अब भी, तो वहाँ मैं अपने एक भाई थे उनके साथ जाना मैंने शुरू करा। तो I really feel really keep calm, मेरे को बहुत अच्छा लगा। मेरे को समझ में आया चीज़ें कि हाँ कुछ चीज़ें हैं जो तुम्हारे साथ, तुम्हारे बिलीफ सिस्टम के साथ काम कर सकती है। वो बूस्ट मुझे मिल रहा था वहाँ पे। तो मैंने hanumanji पे सिंदूर चढ़ाना स्टार्ट करा। घंटों में मंदिर में रहता था वहाँ पे, like early morning nine o'clock जाना ई और आफ्टरनून में दो दो बजे तक आना, कभी कभी सुबह पाँच बजे निकल जाना और दोपहर में आना, बिना बिना कुछ खाए बिना कुछ पिए वहाँ पे रहना घंटों। तो मेरा बिलीफ सिस्टम जो था, जो कहीं दब गया था, उसको वापस निकालने के लिए, क्योंकि बचपन से मेरा बिलीफ सिस्टम बहुत स्ट्रांग है, जो मैं सोचता हूँ वो हो जाता है, आज नहीं तो कल। यही पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड है। एंड वन मोर थिंग, इस टाइम में सिर्फ स्पिरिचुअली ही अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना है not enough, you have to work on your mentality also. तो मैंने क्या करा इस टाइम पे, मैंने क्या करा, मैं आई स्टार्ट रीडिंग बुक्स। अब मैं बुक नहीं पढ़ पाता था क्योंकि उस टाइम फिजिकल कंडीशन ऐसी थी, आंखों में दर्द रहता था, सिर में दर्द रहता था। तो मैंने क्या करा, मैंने यूट्यूब पे ही, कोई सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को मैं एडवाइस दे रहा हूँ, यूट्यूब पे ही बहुत सी ऐसी ऑडियो बुक्स आपको मिल जाएंगी, जैसे power of subconscious mind, think and grow rich. ये बुक्स मैंने स्टडी करी, मैंने पढ़ी। मैं उस टाइम स्नैप्स भी डालता था उन लोगों के, जिन जो लोग स्नैप्स में मुझ पर ऐड हैं तो उनको पता भी होगा। तो ये सात घंटे की छः घंटे की ऑडियो होती थी, ज़रूरी नहीं है एक दिन में ही सुनो, मैंने तीन दिन में ख़त्म करी थी ऑलमोस्ट। तो power of subconscious mind book मैंने पढ़ी थी, वो बहुत हेल्पफुल थी मेरे लिए उस टाइम मैं वो मैंने सुनी थी सॉरी। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा, you have to go through it, मतलब एक बार आपको लाइफ में ज़रूर ट्राई करना चाहिए। और वाकई ही उसमें ऐसे लोगों की इंस्पिरेशन स्टोरी है ना जो मुझे भी इंस्पायर करके गई काफ़ी। बाद में मेंटली अपने आप को प्रिपेयर करा, स्पिरिचुअली अपने आप को प्रिपेयर करा, क्योंकि मुझे पता था अगले कुछ महीनों में मेरा kidney transplant होने वाला है। तो मैंने यूट्यूब पे चार चैनल बनाए हैं, मेरे जो दो पेट्स हैं, मेरी मदर हैं, अगर कल को मुझे कुछ होता है तो उनका क्या होगा, पीछे क्या होगा, फैमिली, तो बहुत सी चीज़ें ब्रेन में चलती थी एक साथ। तो उस टाइम मेरे पास कोई भी ऑप्शन नहीं था खुद के ऊपर काम करने के अलावा। सो मैंने क्या करा कि अपने ऊपर काम करते हैं, इसके अलावा और हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं है, क्योंकि मुझे पता था अगले within two to three months मेरा kidney transplant है और ट्रांसप्लांट के बाद लाइफ मुझे नहीं पता क्या होगी। तो घंटों में मंदिर में रहता था, घंटों में hanumanji सिंदूर चढ़ाना, बैठना, सोचना, अपने आप को डेवलप करना अंदर ही अंदर, तो वहाँ से पे मेरे को बहुत ज़्यादा एक पॉजिटिव एनर्जी मिली और मैं कहीं ना कहीं विद इन अ वीक और टू वीक मैं ये चीज़ समझ गया कि I can do it, I can do it. इतनी मेहनत करी है पिछले दो से तीन साल में ऑनलाइन अपना छोटा मोटा नाम बनाया है, या फिर जो भी मैंने एक ब्रांड स्टेबलाइज करा था पेट शैम्पूज़ का वो है, उसे आके मुझे फिर से रन करना है। अभी वो बंदा है अमेजोन पे आप सर्च करोगे पॉजिला के नाम से तो आपको मिल जाएगा, लेकिन अभी करंटली नॉट अवेलेबल है क्योंकि मैं कुरियर वगैरह ये सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी नहीं उठा सकता, तो इसलिए कुछ टाइम के लिए शट डाउन है। आने वाले टाइम में हम we will work on it. अब ट्रांसप्लांट का टाइम बहुत नज़दीक आ गया, जो भी खैर होगा ट्रांसप्लांट के बाद में मैं अपनी इस बिलीफ सिस्टम को छोड़ूंगा नहीं, मैं इसके ऊपर फोकस रहूँगा, चाहे कितना भी पेन हो कितना भी दर्द हो। मैं बस एक ही बात आ, सोचता था और एंड जेन्युइनली मैं क्या सोचता था कि इस यूनिवर्स की कोई पावर है जो मेरे साथ खड़ी है, I don't know what is this, और वो मेरे साथ गलत नहीं होने देगी। I know I am talking like a spiritually things but that's fact. मुझे कुछ ऐसा चाहिए था जो मुझे इन चीज़ों से निकाल सके, और मेरे पास कुछ नहीं था, मेरे पास सिर्फ मैं था और वो एक पावर जो इस पूरे यूनिवर्स को चला रही है, कुछ तो है। तो I always think about Mahadev के मेरे साथ हैं। I know, I believe. Day of transplant, transplant लगभग आठ नौ बजे के आसपास स्टार्ट हुआ था और मुझे टाइमिंग प्रॉपर याद नहीं है। तो पहले मम्मी को लेकर गए थे, फिर मुझे लेकर गए थे, और जब मुझे अंदर लेकर गए थे तो काफ़ी बड़ा ऑपरेशन थिएटर था, मतलब ओटी था, ओटी में अलग अलग रूम्स थे। तो पहले मुझे थोड़ी देर बाहर रखा, तो वहाँ पे मैं चुप था, शांत था, लाइक अपने आप को काम रख रहा था, कीप। तो वहाँ पे शायद डॉक्टर को लग रहा था बहुत टेंशन ले रहा है, बट ऐसा कुछ नहीं था, अपने आप को शांत रख रहा था जितना हो सके। थिएटर में मुझे लेके गए, आपको हम ऑक्सीजन दे रहे हैं, बट वो ऑक्सीजन नहीं था, शायद एनेस्थीसिया था या जो भी था पता नहीं। उन्होंने जैसे ही मेरे फेस पे कवर करा, विद इन फाइव सेकेंड्स मुझे नहीं पता क्या हुआ, मैं सो गया, बेसिकली मैं बेहोश हो गया। और फिर उसके बाद में जब मैं उठा, someone is slapping on my face, तो एक डॉक्टर थी, उनका नाम मुझे ध्यान नहीं है, वो मेरे फेस पे स्लैप करी थी, Rahul get up, Rahul get up, Rahul get up. जैसे ही मेरी आंखें खुली, जैसे ही उन्होंने मेरे गाल पे स्लैप करा और जैसे ही मेरी आंखें खुली, you know you know guys, उस टाइम ना तो मुझे कुछ दिख रहा था, मतलब मेरी आंखें खुल गई थी, मुझे कुछ नहीं दिख रहा था, मुझे सब कुछ ब्लर दिख रहा था, जैसे मेरी आंखों की रोशनी चली गई और हल्का हल्का दिख रहा है, आंखें खुली हुई थी, मुझे सब कुछ ब्लर दिख रहा था उस टाइम पे। और वो कंटिन्यू मेरे गाल पे हल्का हल्का स्लैप कर रही थी, उठने के लिए बोल रही थी। And I start chanting Hanuman Chalisa. मैंने हनुमान चालीसा गाना शुरू कर दिया वहाँ पे ऑपरेशन थिएटर में, ओटी में, और ऐसे नहीं शोर मचा के, लाइक नॉर्मली जय हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपिस्ते लोक जाकर रामदूत बलराम अंजनी पुत्र रामा, इस तरीके से, और बहुत स्लोली स्पीड में। मुझे नहीं पता कैसे, ना तो उस टाइम मेरा ब्रेन काम कर रहा था, ना ही मेरी मेरे को आई दिखाई दे रहा था कुछ, ना ही मैं बोल पा रहा था सही से। मेरी आँख खुली और मैंने, मुझे नहीं पता, मेरे सबकॉन्शियस माइंड में, जैसा मैंने बोला ना, मेरा बिलीफ सिस्टम ऐसा बन चुका था, मुझे महादेव पर hanumanji पूरा भरोसा भरोसा था, और स्पिरिचुअली वो इतना स्ट्रांग मैंने कर लिया था ना अपना, कि जैसे ही मेरी आँख खुली, मुझे पता था मुझे वो बचाएंगे और मेरे साथ वो हैं। तो वहाँ से मैंने तुरंत हनुमान चालीसा कर दी और मैंने ऐसे नहीं प्लान करके नहीं करा कि मैं प्लान करके गाऊंगा या कुछ नहीं, अपने आप एक अंदर से। और उस चीज़ ने मेरे अंदर इतनी ताकत भर दी ना, within two minutes within two minute मुझे एकदम होश आ गया, मेरे को सब कुछ दिखने लगा सही से, बातें होने लगी। वैसे भी ज़्यादा देर असर रहता है लोगों में, कोई कहता है मैं शाम तक सोता रहा, कोई कहता है मैं दो घंटे बाद तक सोता रहा। उसके बाद मेरी आंखें खुली तो सबसे पहले मैंने जो मेरे टाँके स्ट्रेचेस लगे हुए थे वहाँ पे मैंने हाथ रखा, तो काफ़ी बड़ा एक मतलब वहाँ पे एक बैंडेड टाइप का कुछ लगा हुआ था और उसके आसपास में दो पाइप निकल रहे थे जिसमें से ब्लड जा रहा था, यूरिन बैग लगा हुआ था, कैनला लगे हुए थे, मतलब काफ़ी चीज़ें बॉडी में लगी हुई थी। तो मैं वो सब देखने के बाद मुझे बिल्कुल भी नर्वसनेस नहीं हुई। मैंने बोला मुझे तो पता था ये सब, मैं इनके लिए तैयार था, नो इशू। वो मुझसे बोल रहे हैं राहुल उठो उठो, आंखें खोलो आंखें खोलो, and she start talking to me. वो उन्होंने मुझसे बोलना शुरू कर दिया, बातें करना शुरू कर दिया ताकि मैं वापस से सो ना जाऊँ। उन्होंने मुझसे बोलना शुरू कर दिया कि तुम क्या करते हो, what do do for living, ये वो। तो मैंने बोला I make videos nowadays and about my brand. तो बोले कि अच्छा अच्छा अच्छा, tell me your Instagram ID. मैंने उनको इंस्टाग्राम आईडी बताई तो उन्होंने अपना मोबाइल मेरे हाथ में दे दिया कि लो टाइप करके बताओ। तो मुझे सब कुछ ब्लर दिख रहा था दैट टाइम, मतलब मुझे दिख ही नहीं रहा था कुछ। मैं इतना पास मोबाइल ला के बोला उनसे, मुझे कुछ नहीं दिख रहा है। तो मुझे लगा शायद एनेस्थीसिया का असर है, क्योंकि चीज़ें बड़ी थी। फिर मुझे ऑपरेशन थिएटर से निकाल के आईसीयू में लेके गए। आईसीयू आईसीयू जो होता है वो अलग होता है ट्रांसप्लांट वालों का। मुझे उसमें लेके गए। जब मुझे उसमें लेके गए तो जो मेरा आईसीयू वाला रूम था उसमें दो चैम्बर थे, बीच में शीशा लगा हुआ था, मिरर था, मिरर के इस साइड डॉक्टर बैठे रहते थे और मिरर के उस साइड मैं होता था। तो पहले दो दिन थोड़ा सफरिंग में गए, मतलब पेन था डेफिनेटली, वॉमिट पेन था, सिर में वॉमिट था, लेकिन उसके बाद टाइम इतना स्मूथ अच्छे से चला गया, बहुत अच्छे से, क्योंकि मुझे बिलीव था कि चीज़ें अच्छी होंगी और आई कैन डू इट. और जैसे ही मैं मेरे को ऑपरेशन थिएटर से निकाला, मैंने पूछा मम्मी कैसी है, मम्मी की तबीयत कैसी है, तो उन्होंने बोला मम्मी बिल्कुल एब्सोल्युटली फ़ाइन और your kidney is working really properly, अच्छे से काम काम कर रही है। उस टाइम उन लोगों ने मुझे शायद मेरे को जहाँ तक ध्यान है ट्वेंटी लीटर पानी दिया था, पिलाते नहीं है, मतलब वेंस के थ्रू जो बर्मा कैप लगा हुआ था यहाँ पे उसके थ्रू, मतलब एक पाइप होता है जो यहाँ लगा रहता है, जिनको नहीं पता है बता दूँ, पतला सा होता है, यहाँ से ऐसे ये नस होती है इसमें लगा रहता है, इसके थ्रू ऐसे वो ड्रिप देते हैं। तो ट्वेंटी लीटर पानी दिया था और अट्ठारह लीटर आउटपुट निकला था यूरिन के थ्रू। अच्छा मतलब था, ऐसा वो बोल रहे थे, सब कुछ प्रॉपरली एंड परफेक्ट है, kidney is working really well, ऐसा डॉक्टर ने मुझसे बोला। तो मैंने कहा चलो ये अच्छी बात है। और फिर आ, मम्मी को अलग आईसीयू के रूम में रखा गया था, मुझे अलग। तो फिर मैंने उनसे वीडियो कॉल करी। जैसे ही मैं अपने रूम में गया ऑपरेशन के विद इन थर्टी थर्टी मिनट्स उनसे मैंने वीडियो कॉल पे बात करी, उनको हेलो करा। शायद वो वीडियो है नहीं मेरे पास, लेकिन तो फिर मेरी उनसे बात हुई तो वो ठीक थी।
तो ये मेरा एक प्रोसेस था पूरा का पूरा। और जो मैं देखो, मैं मानता हूँ डॉक्टर एक भगवान का रूप होता है दूसरा, बिल्कुल सही बात है। <laughs> जब डॉक्टर मेरे पास आए तो मैंने उनसे पूछा सारी रिपोर्ट ठीक है, तो बोले हाँ ठीक है। तो मैंने कहा आगे भी ठीक रहेंगी, तो बोलते हैं वो भगवान के ऊपर है, <laughs> देखो अब तक ठीक है तो आगे भी ठीक रहेंगी। तो यार देखो, ये जो podcast था बेसिकली ये podcast एक बिलीफ सिस्टम के ऊपर था, एक ऐसी पावर जो यूनिवर्स में कहीं बैठी है और जो सब कुछ चला रही है, उसको हम कुछ भी कह लें, कुछ भी नाम दे लें, बट खुद को उससे कनेक्ट कैसे करना है वो आपके ऊपर है। कुछ चीज़ें ऐसी पकड़ लो, उसके पीछे लग जाओ, मेडिटेशन, योगासन, या फिर स्पिरिचुअली अपने आप को कैसे स्ट्रॉन्ग करना है, खुद को कैसे जानना है, काफ़ी चीज़ें हैं। और आदमी ठोकर खा के ही चीज़ें सीखता है, मैंने भी सीखी हैं, तो मैं I am working on it. अभी बहुत जंग बाकी है, बहुत कुछ करना है। I don't know future कैसा है, हमें नहीं पता। जितना टाइम हमारे पास लिखा है इस प्लेनेट पे उतना तो हम सर्वाइव करेंगे ही, लेकिन हार तो माननी नहीं है। तो ये मेरा podcast था एक छोटा सा, जिसमें मैंने सोचा कि चलो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ उस टाइम की कुछ अच्छी बातें जो थी। आज के टाइम पे सब कुछ अच्छा चल रहा है और I hope आप लोगों का प्यार सपोर्ट ऐसे ही बना रहे, सब कुछ ऐसे ही अच्छा रहे। अगर आपको ये podcast अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलना। जल्दी आपसे मिलेंगे किसी और podcast में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।